Hello everyone, welcome back to my channel again. मैं हूं निधि। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये वाला मेकअप लुक शेयर करूंगी। जैसा कि आप लोग को टाइटल थंबनेल देख के समझ में आ चुका होगा कि ये एक festival makeup look है। किसी भी फेस्टिवल पे आप ये वाला मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हो। और स्पेशली मैंने ये मेकअप लुक करवाचौथ के लिए, दिवाली के लिए किया है। आप इस फेस्टिवलों पे ये वाला मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा। जो नई नवेली दुल्हन है वो इन इस तरीके से मेकअप कर सकती हैं। और step by step बताऊंगी कि मैंने ये मेकअप लुक कैसे किया है, पूरा आउटफिट ड्रेसअप सब कुछ दिखाऊंगी। सो गाइस इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। सो गाइस यहाँ पे मैं ले रही हूँ सबसे पहले टोनर, और टोनर की जगह पे मैं यहाँ पे गुलाब जल का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास अगर टोनर है तो आप टोनर का यूज़ कर सकते हो। और फेस से पहले आपको क्लिनजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग ज़रूर करना है, सीटीएम कहते हैं इसको। तो अब यहाँ पे मैं कर रही हूँ मॉइस्चराइजिंग। क्लिनजिंग मैंने फेस वॉश से कर लिया था, अगर आपके पास है क्लिनजिंग मिल्क तो आप उससे भी कर सकते हो। और यहाँ पे मैं जो नेक्स्ट स्टेप कर रही हूँ cleansing, toning and then moisturising कर रही हूँ यहाँ पे। सो ये था सीटीएम का पार्ट जो मैंने मैंने कर लिया है। अब मैं यहाँ पे स्टार्ट करूँगी आई मेकअप से। और आई मेकअप के लिए मुझे चाहिए होगा थोड़ा सा वाइट टोन का लूज़ पाउडर, जो जिससे मेरी आईज़ को थोड़ा सा मैं ड्राई कर सकूँ। जब मैं इस पर आई मेकअप करूँगी तो काफ़ी अच्छे से वो उभर के आएगा। सो यहाँ पे मैंने लिया है सिवाना का हाइलाइटर। इसमें आपको चार से पांच तरह के का शेड्स मिल जाता है, जिसको आप as a eye shadow, as a highlighter, as a blusher किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो पहले मेकअप भी कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे आई मेकअप पहले करना प्रीफर कर रही हूँ, क्योंकि मेकअप करने के बाद, फाउंडेशन लगाने के बाद अगर आप आई मेकअप करते हो ना, अगर उस पर थोड़ा सा भी आई शेडो गिरता है तो वो बहुत बेकार लगने लगता है, फिर चिपक सा जाता है। और यहाँ पे मैं अपने ड्रेस के अकॉर्डिंग आई शेडो ले रही हूँ। जैसा भी आपके कलर का ड्रेस होगा उसके अकॉर्डिंग आप आई शेडो लेके इस तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे मैंने लिक्विड वाला लाइनर लगाया है जो कि सिल्वर गोल्डन कलर में आता है, तो यहाँ पे मैंने सिल्वर कलर वाला लगाया है और उसके ऊपर से मैं लगा रही हूँ आई शेडो। इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक आएगा, हल्का सा ग्लैमरस लुक आएगा और आपकी जो आईज़ है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगी। तो ये कुछ हैक्स है, कुछ टिप्स ट्रिक्स है जिसको आपको फॉलो करना चाहिए, इससे आप काफ़ी अच्छा आई मेकअप कर सकते हो। और बहुत ही सिंपल सा मैंने यहाँ पे आई मेकअप किया है, बिल्कुल भी यहाँ पे स्मोकी वगैरह नहीं किया है मैं, क्योंकि यार उस दिन इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं हो पाता कि आप स्मोकी वगैरह करो। तो आप नॉर्मल सा आई शेडो लगा सकते हो, उसके ऊपर से आप नॉर्मल आईलाइनर लगा सकते हो। सो अभी आप देखोगे जब मेरा पूरा मेकअप लुक कंप्लीट हो जाएगा तो ये कितना ज़्यादा सुंदर लगेगा। अभी आपको ये बहुत सिंपल लग रहा होगा शायद, बट यहाँ पे अभी आप देखोगे लाइनर लगने के बाद, मस्करा लगने के बाद ये कितना ज़्यादा प्यारा और सुंदर लगेगा। यहाँ पे मैं जो लाइनर अप्लाई कर रही हूँ वो ब्लू हेवन का है। आपके पास जो भी लाइनर है आप उसको अप्लाई कर सकते हो, चाहे लैक्मे का हो, किसी भी ब्रांड का हो, वो कोई मैटर नहीं करता। बट अगर आप बिगनर्स हो, अगर आपको लाइनर लगाने नहीं आता है तो अब मैं कहूँगी आप जेल आईलाइनर यूज़ करें, उससे आप अच्छे से आईलाइनर लगा पाओगे। उसमें जो ब्रश आता है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है, तो उससे I think आप अच्छे से कर पाओगे। तो आप उसको एक बार ट्राई ज़रूर करना अगर आप बिगनर्स हो तो।
बट मुझे अच्छे से लग जाता है मेरे से आईलाइनर, तो मैं यहाँ पे इसी तरीके से लगाऊंगी। और अब मैं यहाँ पे करूँगी फेस का मेकअप और उसके लिए मुझे चाहिए होगा सबसे पहले प्राइमर। थोड़ा सा प्राइमर लूँगी और पूरे फेस पर ब्लेंड कर दूँगी। ये है रेवलॉन का परफेक्टिंग प्राइमर और इसकी जो प्राइस है वो सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ है। बट ये मुझे प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, काफ़ी फेस को स्मूथ कर देता है, एक मैट सा लुक देता है, काफ़ी अच्छा प्राइमर है। प्राइमर लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है मेकअप से पहले। आपके स्किन को भी प्रोटेक्ट करता है, फाउंडेशन को आपके स्किन के अंदर ये जाने नहीं देता है, एक लेयर क्रिएट कर देता है और जिसके कारण आपकी मेकअप भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगती है, आपके पोर्स को ये क्लॉग कर देता है, तो काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं। अब यहाँ पे मैं लगा रही हूँ ये फाउंडेशन, तो ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल फाउंडेशन है और काफ़ी अच्छा कवरेज देता है। जैसे कि कवरेज आप यहाँ पे देख ही सकते हो, फुल कवरेज दे रहा है और आप बिलीव नहीं करोगे ये ओनली टू ट्वेंटी का फाउंडेशन है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा फाउंडेशन है। अगर आप चाहते हो ना इस फाउंडेशन के बारे में तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। और इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखा है, उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाके फाउंडेशन को चेकआउट कर सकते हो, उस वीडियो को देख सकते हो कि ये फाउंडेशन कैसा है, कितने में मैंने लिया है। अब यहाँ पे मैं ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करके इसको अच्छे से पूरा टैप टैप करके इसको कर लूँगी। अब जो यहाँ पे मैं नेक्स्ट कर रही हूँ वो कंसीलर, ये एले गर्ल प्रो कंसीलर है। ब्यूटी ब्लेंडर से मैं अगेन इसको यहाँ पे पूरा टैप टैप करके अच्छे से कर लूँगी। थोड़ा सा हाईलाइटर पॉइंट पे लगाऊंगी, जैसे अंडर आइज़ के नीचे, फोरहेड पे, नोज़ पे, यहाँ पे आपको इस तरीके से लगाना है। ये वाला जो आपका एरिया होता है ज़्यादा हाईलाइट होता है, सो यहाँ पे कंसीलर को लगाया जाता है। और यहाँ पे जो ये कॉम्पैक्ट पाउडर है मेरे पास, ये लैक्मे का कॉम्पैक्ट पाउडर है, काफ़ी अच्छा ये कॉम्पैक्ट पाउडर है। इसका अभी मैं रिव्यू करूँगी, अभी मैंने इसको न्यूली ही परचेज़ किया है। और आप यहाँ पे देख सकते हो फिनिशिंग कितनी ज़्यादा अच्छी है इसकी और लॉन्ग लास्टिंग भी है और काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल भी है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो फेस का मेकअप मेरा कितना ज़्यादा अच्छा लगने लगा है। सिंपली मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा लगने लगा है। थोड़े से नेक पे भी लगा लूँगी, नहीं तो स्किन टोन अलग अलग दिखेगी जो कि बहुत बेकार लगता है। यहाँ पे मैंने फैन ब्रश लिया है बड़ा वाला, जिससे आप हाईलाइटर लगाते हो, बट इससे मैं पूरा फाउंडेशन जो भी एक्सेस पाउडर होगा, फाउंडेशन होगा, वो इससे रिमूव हो जाएगा। तो आपको इसको अच्छे से इस तरीके से ब्रश चला लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ मस्करा, और मस्करा मुझे लगाना बहुत पसंद है और मस्करा को आपको ज़रूर लगाना चाहिए। और आप यहाँ पे देख सकते हो किस तरीके से ऊपर के डायरेक्शन की ओर आपको लगाना है और नीचे से एकदम नीचे इस तरीके से खड़े खड़े करके आपको लगाना है, तभी आइज़ की लुक आपकी अच्छी लगेगी। और आप यहाँ पे खुद ही देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है मस्करा लगाने के बाद। एक आइज़ में जो लुक आ जाता है, वॉल्यूम आ जाता है, जिससे आपकी आइज़ भी थोड़ी बड़ी बड़ी सी दिखती है। अब यहाँ पे मैं लगा रही हूँ आईब्रो पेंसिल, और ये ऐसी ही टेन रुपीज़ वाला आईब्रो पेंसिल है नॉर्मल सा, काफ़ी अच्छा ये भी वर्क करता है। बस आपको किसी भी चीज़ का लगाने का सही तरीका पता होना चाहिए। और आप देख सकते हो कहीं भी आपको रुक के उसको वहाँ से एकदम घिसना नहीं है, बस इसको चलाते जाना है, चलाते जाना है। तो ये एक सही तरीका होता है इसको लगाने का।
सो यहाँ पे आप देख सकते हो आईब्रोज़ को भी मैं यहाँ पे फिल कर लूँगी इसी से। और काफ़ी अच्छा ये पेंसिल आईब्रो, बस आप इसको देखो कि किस तरीके से मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, शेप बना रही हूँ, क्योंकि हमेशा हमेशा दोनों आईब्रो परफेक्ट नहीं होते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा शेप आपको देना पड़ता है। और अगर आपको लगे कि थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर चला गया तो आप यहाँ पे ये जो एले गर्ल का कंसीलर है इससे आप इसको सही कर सकते हो। इसमें ब्रश दिया रहता है तो वो काफ़ी अच्छा वर्क करता है। कहीं भी आपके मेकअप ख़राब हो गई है ना तो बस आप इसको वहाँ पे लगा लो, ये आपके मेकअप को सही कर देगा। चाहे आप लिपस्टिक लगाते हो, लिपस्टिक थोड़ी सी बाहर हो जाती है तो वहाँ पे आप इस तरीके से कंसीलर को अप्लाई करके सही कर सकते हो। यहाँ पे मैं लगा रही हूँ ब्लशर। ये four in one makeup palette है, इसमें आपको काफ़ी अच्छा शेड्स मिल जाता है, आई शेडो भी, हाईलाइटर भी, फोर इन वन है। सो हल्का हल्का सा ब्लशर लगाऊंगी, थोड़ा सा पिंकिश लुक चाहिए, बहुत नहीं लगाना है, एकदम नेचुरल दिखना है। सो यहाँ पे आप देख ही सकते हो बिल्कुल हल्का मैंने लगाया है। उसको भी लगाने के बाद मैं यहाँ पे कॉम्पैक्ट पाउडर से इसको इस तरीके से सेट कर रही हूँ। सो आप यहाँ पे खुद ही देख सकते हो। अब मैं यहाँ पे आईब्रोज़ के नीचे लगा रही हूँ थोड़ा सा हाईलाइटर, इससे जो है ना काफ़ी अच्छा लुक आएगा आपके आई मेकअप का। इसको मैं लगाना भूल गई थी, बट मुझे हाईलाइटर लगाना बहुत पसंद है। सो यहाँ पे मैं भर भर के हाईलाइटर लगा रही हूँ। और यहाँ पे जो नेक्स्ट लास्ट चीज़ है वो है लिपस्टिक। और ये लिपस्टिक ऐसी ही नॉर्मल है, लोकल है, बट काफ़ी अच्छी है। इसको मैंने सरोजनी नगर से परचेज़ किया था फिफ्टी रुपीज़ में। बहुत ही अच्छी लिपस्टिक है, फैलती भी नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि जो सस्ता होगा वो ख़राब ही होगा और जो महंगा होगा वो अच्छा ही होगा। सो यहाँ पे आप चाहो तो लिक्विड लिपस्टिक भी लगा सकते हो। मैं तो आपको सजेस्ट करूँगी आप लिक्विड लिपस्टिक ही लगाना, तभी आपकी मेकअप जो होती है वो लॉन्ग लास्टिंग रहती है। और इसको मैं मुझे मेकअप करने के बाद इसको तुरंत रिमूव करना होता है, इसलिए मैं ये वाला लिपस्टिक यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ। और आप देख सकते हो मैं किस तरीके से लिपस्टिक लगा रही हूँ। थोड़ा सा हैंड को अस्थिर रखना है, थोड़ा सा ध्यान दे के लगाना होता है। और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ काजल। सो काजल को मैंने ब्रश में ले लिया इस तरीके से, स्मॉल ब्रश है ये, तो आप इसे काजल लाइनर लगा सकते हो दोनों। तो इसी से मैं अपने आईज़ पे हल्का हल्का सा काजल लगाऊंगी, बहुत नहीं लगाऊंगी, थोड़ा आधे आइज़ में लगाऊंगी, आधे में नहीं लगाऊंगी। इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक आता है और आजकल ऐसे ही चल रहा है। अब मैं यहाँ पे सिवाना का वही पैलेट से मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ हाइलाइटर, और आप देख सकते हो क्या मस्त लग रहा है हाइलाइटर, कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है लगाने के बाद तुरंत एक ग्लो सा आ जाता है फेस के ऊपर। इसलिए मुझे हाइलाइटर लगाना बहुत पसंद है। थोड़ा सा मैं फोरहेड वगैरह पे भी लगा लूँगी, थोड़ा सा मेरा जो मेकअप है वो थोड़ा हाईलाइट करे, अच्छा दिखे। सो आप देख सकते हो जहाँ भी मैं हाइलाइटर लगा रही हूँ कितना अच्छा सा ग्लो आ जा रहा है वहाँ पे। बहुत ही अच्छा ये हाइलाइटर सिवाने का और अफोर्डेबल भी है, आप लोग भी इसको परचेज़ कर सकते हो। सो गाइस ये पूरा फाइनल मेरा अपना मेकअप लुक कंप्लीट हो चुका है। अभी बस मैं ड्रेस पहन के आ रही हूँ, उसके बाद आप लोग से मिलती हूँ। ये मैं थोड़ा सा अपना बैक कैमरा करके आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा मेकअप कैसा हुआ है, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। पूरे आउटफिट मेरा ये है। अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा मांग टीका लगा रही हूँ और इसका स्मॉल सा पार्ट मैंने सूट किया है। तो आपको किस तरीके से पिन करना है, क्रॉस करके आपको टिकटॉक पिन लेना है, उसको इस तरीके से क्रॉस करके लगा लेना है। और अगेन यहाँ पे मैं छोटी सी बिंदी लगाऊंगी कि बिना विदाउट बिंदी तो ये मेकअप ही लुक इनकम्प्लीट है। सो बिंदी को ज़रूर लगाइए। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो ये है मेरा पूरा फाइनल मेकअप लुक। अभी मैंने बाल को स्ट्रेट रखा है, आप चाहो तो जैसे भी स्टाइल करना चाहते हो कर सकते हो। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे घूंघट लेके दिखा दिया है क्योंकि जो नई नवेली दुल्हन होगी करवाचौथ वगैरह पे वो घूंघट में रहती हैं। तो आप यहाँ पे खुद ही देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे। और ये पूरा पूरा फाइनल मेरा लुक है, मेरा पूरा आउटफिट है। ये है साड़ी। अगर आपको ये साड़ी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप मुझे बताइएगा, इस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगी। सो गाइस ये था मेरा आज का वीडियो। मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then bye bye, thank you so much for watching, love you all.